नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2023 के लिए उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान की चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की रिवीजन क्लास लेकर आया हूं। और इस क्लास के अंतर्गत हम लोग यूपी जीके के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। पहली क्लास है दोस्तों। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान। क्वेश्चन नंबर पहला है यहाँ पे भौगोलिक स्थिति से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित किस सीमा के अंतर्गत आता है? दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश सीमा, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, सीतापुर। उत्तर प्रदेश राज्य का सीतापुर जिला नेपाल के साथ सीमा अपनी सीमा साझा नहीं करता है। नेपाल भारत का पड़ोसी देश है जो 560 किलोमीटर उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश राज्य के साथ जिलों की सीमा नेपाल के साथ लगती है। सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, महाराजगंज, बहराइच, लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, बलिया। उत्तर प्रदेश का बलिया जिला बिहार की सीमा पर स्थित है। उत्तर प्रदेश की सीमा देश के नौ, आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश राज्यों के साथ लगती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उत्तर प्रदेश राज्य के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी, नेपाल। उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश के साथ जिले पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, फिफ्थ है क्वेश्चन नंबर, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन्य जिलों से घिरा हुआ है, यानी किसी भी अन्य राज्य या देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? आपको बताना है। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, हरदोई। उत्तर प्रदेश का हरदोई जिला किसी अन्य राज्य या देशों के साथ सीमा साझा नहीं करता है। हरदोई जिसके पूर्व में सीतापुर, पश्चिम में फर्रुखाबाद, उत्तर में लखीमपुर खीरी, शाहजहांपुर, दक्षिण में उन्नाव व लखीम लखनऊ जिले में जिले से घिरा हुआ है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अलीगढ़। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, इलाहाबाद, मिर्जापुर, आगरा, इटावा, झांसी, ललितपुर, बांदा, चित्रकूट, सोनभद्र, जालौन, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़, सहारनपुर, शामली, गौतम बुद्ध नगर, मथुरा, बागपत, ये सभी जिले हरियाणा राज्य के साथ सीमा साझा करते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इनमें शामिल नहीं है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी ओडिशा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कुल कितने राज्य जिले हैं आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 75। उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले, 18 मंडल हैं। लखनऊ इसकी राजधानी है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आठ। उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कुल आठ राज्यों को स्पर्श करती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएं कितने राज्यों के साथ लगी हुई हैं आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी आठ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? तो राइट आंसर बनेगा option D Sant Ravidas Nagar, option D सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चौथा स्थान है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श कर, करता है? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, UPSIDA का फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, उत्तर प्रदेश दिवस निम्न में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी चौबीस जनवरी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, उत्तर प्रदेश को पहले संयुक्त प्रांत के रूप में जाना जाता था, इसे किस वर्ष उत्तर प्रदेश का नाम दिया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश के रूप में नाम बदलने के बाद उत्तर प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन था? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पर option B Hormasji Firoz Shah Modi, option B यहाँ पे सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी सुचेता कृपलानी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है, इनमें से कौन सा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी सारस इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न में से किसने उत्तर प्रदेश राज्य के राज्यपाल का पदभार कभी नहीं संभाला है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए श्री चंद्र भानु गुप्ता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, उत्तर प्रदेश राज्य में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया है? दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ नवासी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, उत्तर प्रदेश राज्य में निम्न में से किस लोकायुक्त का कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी न्यायमूर्ति N K Mehrotra. Next question, question number twenty three है, निम्नलिखित में से कौन सा कभी भी उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? तो राइट आंसर बनेगा option A N D Tiwari. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, राम नाईक ने वर्ष किस वर्ष में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में शपथ ली थी? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए 2014। 22 जुलाई 2014 को राम नाईक ने लखनऊ में उत्तर प्रदेश के सत्ताईसवें राज्यपाल के रूप में शपथ ली थी। वह महाराष्ट्र के पूर्व केंद्रीय मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए 1 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में एक जिला नहीं है? तो राइट जवाब बनेगा option C Dehradun. Question number 27 है, निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दो राज्य भाषाओं में से एक है? तो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए उर्दू। अगला क्वेश्चन 28 क्वेश्चन नंबर, दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करें। तो सही जवाब बनेगा option D Kaushambi Vaishali. Option D यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पे पहला दिया गया अमेठी का मुख्यालय गौरीगंज है, सोनभद्र का राबर्ट्सगंज और कुशीनगर का पडरौना और कौशाम्बी का मंझनपुर बनेगा दोस्तों। तो ऑप्शन डी यहाँ पे कौशाम्बी का वैशाली दिया गया है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, उत्तर प्रदेश का प्रथम राज्यपाल इनमें से कौन सा था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी सरोजिनी नायडू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है, यूनाइटेड प्रोविंस कब उत्तर प्रदेश बना? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1950। क्वेश्चन नंबर 31 है, उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी कौन सा है? तो यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी सारस।
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी सारस दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का राजपक राजकीय पशु है आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बारहसिंघा। क्वेश्चन नंबर अगला थर्टी फोर, किस शहर को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है दोस्तों? तो राइट जवाब बनेगा option C Aligarh. Question number thirty five है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य में कितने ग्राम पंचायत हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लगभग बावन हज़ार। इसका सही जवाब बनेगा। वर्तमान में लगभग अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतें हैं दोस्तों, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन है Purushottam Das Tandon. Next question, question number thirty seven है दोस्तों, ब्रज भाषा बोलने वालों का घर किस क्षेत्र में आता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा निचली दोआब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, उत्तर प्रदेश का प्रथम लोकायुक्त कौन था? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा Vishambhar Dayal. Next question, question number thirty nine, Uttar Pradesh लोक सेवा न्याय न्यायाधिकरण किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, जलवायु से संबंधित उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या है, इनमें से कितनी है? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी नौ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है दोस्तों, नदी घाटी से संबंधित फोर्टी वन क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नहरों के माध्यम से सतह के पानी की बेहतर आपूर्ति प्रदान करने के लिए इनमें से कौन सा प्रमुख सिंचाई और बहुउद्देशीय परियोजनाओं में से एक नहीं है, आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वर्षा जनक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, उत्तर प्रदेश राज्य में टिहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की जाएगी? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सोवियत रूस। Next question, question number forty three है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी रामगंगा बांध। रामगंगा बांध का निर्माण उन्नीस सौ अठहत्तर में धामपुर बिजनौर की रामगंगा नदी पर किया गया था दोस्तों, जो एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। जबकि माता टीला बांध का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में बेतवा नदी पर ललितपुर में किया गया था। इसकी ऊंचाई पैंतालीस दशमलव बहत्तर मीटर है दोस्तों। रिहंद बांध सोनभद्र में रिहंद नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई इक्यानवे दशमलव छियालीस मीटर है। मेजा बांध मिर्जापुर में बेलन नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई चालीस फीट है, चालीस मीटर है। आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, उत्तर प्रदेश राज्य में परीक्षा बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश राज्य के राज्य में परीक्षा बांध बेतवा नदी पर बना है। इसके जलाशय का उपयोग बिजली उत्पादन के लिए परीक्षा थर्मल पावर प्लांट द्वारा किया जाता है। बेतवा नदी हमीरपुर के निकट यमुना नदी में मिल जाती है। क्वेश्चन नंबर अगला है फोर्टी फाइव, कृषि एवं पशुपालन से संबंधित फोर्टी फाइव क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश के मुख्य प्रकार की फसलें हैं, इनमें से कौन सी हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा रबी की फसलें, खरीफ फसलें, जायद फसलें। ऑप्शन ए सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आज के इस क्लास में 45 उत्तर प्रदेश जीके के क्वेश्चंस का आपने रिवीजन किया है, 45 क्वेश्चंस का। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आती है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।